Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का। और आज मैं आप लोग को एक स्पेशल टॉपिक पर डिस्कस करने वाला हूं और वो है CBSE Class -XII के physics के 2024 के एग्ज़ाम पैटर्न पर। देखिए, अभी सीबीएसई ने 2024 के लिए जो एग्ज़ाम का ब्लूप्रिंट डिक्लेयर किया है उसमें बहुत कुछ चेंजेस हैं और किसी भी स्टूडेंट के लिए ज़रूरी है कि जब वो बोर्ड एग्जाम का प्रिपरेशन करे तो सबसे पहले उसको प्रॉपर ब्लूप्रिंट क्लियर होना चाहिए। यदि वो प्रॉपर ब्लूप्रिंट क्लियर नहीं किया और रैंडमली कुछ भी पढ़ते जा रहा है तो आप मेहनत बहुत करोगे लेकिन मार्क्स कम आएंगे। तो निश्चित रूप से आपको सबसे पहले पढ़ाई स्टार्ट करने के पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वह अपने ब्लूप्रिंट को समझना। साथ ही साथ आपको पता है कि अभी इस साल सीबीएसई ने बहुत से टॉपिक डिलीट कर दिया है। हालांकि डिलीटेड पार्ट पर मैं आपको एक अलग से वीडियो दूंगा। आज तो मैं कंप्लीटली आपसे डिस्कस करूंगा कि ब्लूप्रिंट क्या है, कितने मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, कितने वर्ड लिमिट होते हैं, कैसे हमको उसका आंसर राइटिंग पर फोकस करना चाहिए। तो सीबीएसई बोर्ड ने 2024 के लिए क्लास ट्वेल्थ का जो न्यू ब्लूप्रिंट डिक्लेयर किया है उस पर हम आज डिस्कस करेंगे। आप बहुत ध्यान से ये वीडियो देखो और मैं चाहता हूं कि आप उसको अपने नोट्स के फ्रंट पेज में लिख के भी रखो और जब भी आप प्रिपरेशन करो तो आपका पूरा फोकस इस बात पर होना चाहिए कि हमारा जो ब्लूप्रिंट है वह किसके अकॉर्डिंग हमको वहां पर प्रिपरेशन करना है। ओके, चलिए तो हम डिस्कस करें वन बाय वन। और सबसे पहले हम देखें कि क्लास ट्वेल्थ में जो physics का ब्लूप्रिंट है, पहले तो मैं आपको कंप्लीट बता दूं कि नंबर ऑफ क्वेश्चन क्या है, नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने अपने को यहाँ पर अटेम्प्ट करने हैं, कितने मल्टीपल, कितने ऑप्शंस आपको मिलते हैं, ये सभी चीज़ पर हम आप डिस्कस करेंगे। तो देखो, सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि total number of question, total number of question कितना होता है। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो आपको मिलेगा वह 33 क्वेश्चन मिलेगा। ये 33 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। 33 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं टोटल physics के पेपर में। क्वेश्चन का पैटर्न कैसे होगा, किस तरह के क्वेश्चन आएंगे, ये मैं वन बाय वन आपसे डिस्कस करता हूं। देखो, सबसे पहले सेक्शन ए जो आपका होगा, सेक्शन ए, सेक्शन ए में 16 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। ये बहुत बड़ा पोर्शन है, 16 मार्क्स का आपका एमसीक्यू होगा और एमसीक्यू के प्रिपरेशन के लिए जरूरी है कि आप इनसाइड क्वेश्चन पढ़ो। इनसाइड क्वेश्चन पढ़ो, that means आप NCERT के बुक के पूरे अंदर रीडिंग करो। मैं आगे आपको बताऊंगा कि ये सब आपको कहाँ से मिलेगा। मैं आपको बताऊंगा कि आप मेरे साथ इन चीज़ों को कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। पहले तो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं ब्लूप्रिंट।
तो 16 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, ईच क्वेश्चन वन मार्क्स, या 16 मार्क्स का आपको मल्टीपल चॉइस होगा। वो भी दो पार्ट में बटा होगा। एक पार्ट जो होगा वो होगा एमसीक्यूज, डायरेक्ट एमसीक्यूज होंगे जिसमें 12 क्वेश्चन होंगे। फोर ऑप्शन आपको दिए होंगे, जैसे आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में नीट, आईआईटी, जेईई में। ये सीबीएसई का सबसे बेस्ट है तरीका ये है कि एक स्टूडेंट 12 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यदि सॉल्व करेगा 70 मार्क्स के क्वेश्चन पेपर में, तो वह कॉम्पिटिटिव के पैटर्न पर भी पैरेलल प्रिपेयर हो रहा है। प्लस यदि उसका कॉन्सेप्ट में अच्छा कमांड है तभी वह इस पर अच्छे मार्क्स ला सकता है। तो मैं साथ साथ आपको ये भी बताते जा रहा हूँ कि आपको प्रिपेयर कैसे करना है इसको। तो इसको प्रिपेयर करने के लिए आप कॉन्सेप्ट पर ज़्यादा फोकस करो, क्योंकि इसमें जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो कॉन्सेप्ट या वन लाइन टू लाइन के न्यूमेरिकल्स होंगे, बेसिकली वो बेसिक कॉन्सेप्ट पर होंगे। आगे मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि आप कहाँ से प्रोवाइड कराऊंगा मैं ये क्लास आपको। इसके बाद देखो 12 क्वेश्चन ये होंगे और इसमें जो फोर क्वेश्चन होंगे, फोर क्वेश्चन होंगे वो एसर्शन रीजन के क्वेश्चन होंगे। एसर्शन रीजन में आपको बताना होता है कि दोनों ट्रू हैं, कि ट्रू और फॉल्स है, कि दोनों फॉल्स हैं, एक ट्रू एक फॉल्स है। असर्शन सही है तो रीजन उसका रॉन्ग है, रीजन राइट है। तो असर्शन रीजन के क्वेश्चन भी तभी बनते हैं जब कि ये आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हों। ये कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है, पूरे कॉन्सेप्ट पर बेस्ड होते हैं तभी आप बता पाएंगे, क्योंकि इसका जो रीजनिंग है, उसका जो लॉजिक है, वो आपको वहां पर पहचानना होता है। ओके, तो ये 16 मार्क्स के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो जाते हैं, 12 एमसीक्यूज और 4 क्या है एसर्शन रीजन पर, रीजनिंग पर बेस्ड। ये होता है आपका सेक्शन ए। अब हम देखें कि सेक्शन बी में किस तरह का क्वेश्चन होता है। देखो सेक्शन बी में नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे five, each question two marks. Number of question five है और ईच क्वेश्चन वेटेज टू मार्क्स होता है, दैट मीन्स टेन मार्क्स का क्वेश्चन आपको होता है। ये जो क्वेश्चन है टू मार्क्स के, ये छोटे छोटे रीजन एक्सप्लेन करने पर या थर्टी वर्ड अंदर थर्टी वर्ड आंसर जिसका हम लिख सकते हैं, कॉज एक्सप्लेन करने, रीजन एक्सप्लेन करने पर या छोटे से न्यूमेरिकल्स, इस तरह के क्वेश्चन टू मार्क्स में पूछे जाते हैं। जनरली टू मार्क्स के क्वेश्चन इजी होते हैं और एक कॉमन अप्रोच पर होता है। कॉमन अप्रोच पर होता है मतलब चीज़ों को यदि आपने ध्यान से पढ़ा है तो टू मार्क्स के क्वेश्चन अप्रोच हो जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं सेक्शन सी। सेक्शन सी भी क्या होता है, इसमें सेवन क्वेश्चन होगा। सेक्शन सी में सेवन क्वेश्चन होगा और ईच क्वेश्चन थ्री मार्क्स होगा। 75 वर्ड लिमिट में आपको नियर अबाउट इसको लिखना होता है। 70 75 के आसपास वर्ड लिमिट में आपको लिखेंगे तो थ्री मार्क्स के क्वेश्चन का आपका आंसर, मॉडल आंसर लिखा जाता है। वैसे अभी मेरी प्लानिंग है कि आप लोगों को मैं इस तरह से सीबीएसई बोर्ड के ट्वेल्थ के पार्ट पार्ट में पार्ट पार्ट में सभी चीज़ों को गाइड करूंगा। अभी इसके बाद मैं आपको बता दूंगा कितना डिलीट हुआ है, फिर आपको बताऊंगा कि मॉडल आंसर राइटिंग कैसे करना चाहिए, कहाँ से अपने को कंटेंट्स के अप्रोच करना चाहिए, ये सब मैं वन बाय वन बताऊंगा।
सेक्शन डी होता है, देखो इसमें इसमें थ्री मार्क्स क्वेश्चन मतलब टू मार्क्स और थ्री मार्क्स के क्वेश्चन लगभग एक पैटर्न के होते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा होता है, कभी कभी दो क्वेश्चन भी साथ में कंबाइन करके दे देता है, टू मार्क्स का एक पार्ट और वन मार्क्स का दूसरा पार्ट, तो थ्री मार्क्स का क्वेश्चन होगा। अभी आपको बताऊंगा कि इसमें ऑप्शन आपको कहां कहां मिलेंगे। सेक्शन डी में आप देखो, सेक्शन डी क्या होता है, यह केस बेस्ड होता है। ये बहुत मजेदार टॉपिक है, सेक्शन डी केस बेस्ड होता है। जैसे आपका इंग्लिश में अनसिंग पैसेज आता है, उस तरह से आपका एक किसी केस को एक्सप्लेन किया होगा, physics के कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कोई केस एक्सप्लेन को हो, किया होगा और उस केस पर फोर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं। मतलब ओवरऑल देखोगे तो सीबीएसई के पेपर में तो मेजर पोर्शन आपका एमसीक्यू से सॉल्व हो जाता है। देखो सिक्सटीन टाइप ए में, और यहाँ पर देखो एट मार्क्स, मतलब टू क्वेश्चन ऐसे होंगे और इस क्वेश्चन फोर मार्क्स होगा। ये केस स्टडी पर आपको टू क्वेश्चन मिलेंगे। ट्वेंटी नाइन और थर्टी नंबर का क्वेश्चन, ट्वेंटी नाइन और थर्टी नंबर का जो क्वेश्चन है वो कंप्लीट फिक्स है कि वह केस बेस्ड होगा। यहाँ पर जो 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 क्वेश्चन है ये ट्वेंटी नाइन नंबर का और थर्टी नंबर का, ये दोनों क्वेश्चन जो होंगे, ये दिखा नहीं क्या ठीक से <coughs> कलर, ठीक मैं बताता हूँ, <coughs> रेड ही में लिखना सही। ये टू क्वेश्चन जो होंगे उसमें ट्वेंटी नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन एंड थर्टी नंबर का क्वेश्चन, ये केस बेस्ड होगा। इस क्वेश्चन फोर मार्क्स होगा और वो क्या होगा, उसमें चॉइस होंगे और उसके भी एक चॉइस में आपको आर मिलेगा। मतलब इतना आसान है आपको अच्छा स्कोर करना। इसीलिए मैं आपको ये क्लास शेयर कर रहा हूं कि प्रॉपर स्ट्रेटजी से आप चलोगे बहुत अच्छा आपका स्कोर होगा। बस उसको आपको तैयार कैसे करना है मैं आपको बताता हूं। तो एट मार्क्स का केस स्टडी का क्वेश्चन हो जाएगा, जो केस बेस्ड होगा, केस को आप पढ़ो और केस पर बेस्ड आप आंसर दो। इसके बाद आता है देखो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। तो question number three question, three question five marks each fifteen marks का होगा। ये क्वेश्चन आपका थर्टी वन, थर्टी टू और थर्टी थ्री, ये तीन question long answer type question होंगे। और ये लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में ईच क्वेश्चन कितना होगा, फाइव मार्क्स होगा, टोटल फिफ्टीन मार्क्स का होगा। इस तरह से टोटल सेवेंटी मार्क्स का आपका क्वेश्चन पेपर होना है। ये सेक्शन ई सबसे आसान है। यदि एक टीचर को प्रॉपर एक्सपीरियंस है, प्रॉपर अप्रोच है, तो आपको ये क्वेश्चन डिक्लेयर करके बता देगा कि इस साल ये ये क्वेश्चन फाइव मार्क्स के आ रहे हैं। क्योंकि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में हर चैप्टर से लॉन्ग आंसर क्वेश्चन बनता नहीं है, कुछ लिमिटेड क्वेश्चन है। और खासकर अभी जब डिलीट कर दिया है बहुत सारे पार्ट को, तब तो ये काम हम लोग के लिए, के लिए बहुत आस, बहुत आसान हो गया। बस आप मेरे क्लास में बने रहो और मैं आपको इस पूरे ब्लूप्रिंट के साथ आपको 70 आउट ऑफ 70 मार्क्स लाने के लिए प्रिपेयर कर दूंगा। बस जिस तरह से मैं आपको गाइड कर रहा हूं उस तरह से आपको गाइड करना है। अब इसके गाइड के लिए आपको मेरे साथ कहां पर जुड़ना होगा देखो। अच्छा, मैं आपको पहले इंटरनल, इंटरनल चॉइस भी मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं कहां कहां पर होता है, फिर आपको रिसोर्स बताऊंगा प्रिपरेशन का। सेक्शन बी में आपको एक क्वेश्चन पर आपको एक चॉइस मिलेगा। सेक्शन बी में एक क्वेश्चन पर, सेक्शन सी में आपको वन क्वेश्चन पर चॉइस मिलेगा, सेक्शन डी में one question in each case based question. अभी आपको बताया कि जो 29 और 30 नंबर का क्वेश्चन होगा उसमें फोर ऑप्शन में एक ऑप्शन में आपको चॉइस मिलेगा, उसमें से किसी एक को बनाना होगा। और मजेदार बात आपके लिए यह है कि सेक्शन ई में each question, each three question, सभी तीनों प्रश्न में, तीनों क्वेश्चन में आपको क्या मिलेंगे, चॉइस मिलेंगे। मतलब उसमें से आपको एक क्वेश्चन को करना होगा, मतलब सिक्स क्वेश्चन मिलेगा, हर के एक क्वेश्चन में ईच में एक चॉइस होगा। ठीक है, अब इन चीजों को आप मेरे साथ कहाँ प्रिपेयर करोगे? आप इनको मेरे साथ प्रिपेयर करो यहाँ। मेरा फ्री स्पेशल क्लासेस हो रहा है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर। ये मेरा स्पेशल क्लास है, फ्री क्लास है, यहाँ आपको कोई भी सिंगल रुपीस चार्ज नहीं करना है। और यहाँ पर मैं ये पूरे ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग आपको क्लास ट्वेल्थ का प्रिपरेशन करा रहा हूँ। पूरे ए टू जेड आपको 70 मार्क्स का क्वेश्चन मैं यहाँ पर आपको प्रिपेयर करा दूंगा। यहाँ पर मेरे जो क्लासेस होते हैं देखिए, इसमें मेरा स्पेशल क्लास है जो कि क्या है, इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास के लिए होता है। डाउट्स, आपके कोई भी डाउट होगा उसको कंप्लीट क्लियर करेंगे। लाइव चैट से आप बात कर सकते हैं। क्विज, ये जो एमसीक्यू क्वेश्चन है, एमसीक्यू क्वेश्चन के लिए हम क्या करते हैं, क्विज कंडक्ट करते हैं ताकि स्टूडेंट अपने एमसीक्यूज को प्रॉपर सॉल्व कर ले। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की भी मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगा जो सीबीएसई बोर्ड में प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। और NCERT प्रॉब्लम को तो नेसेसरली हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, क्योंकि NCERT से सीबीएसई में क्वेश्चन बहुत आता है, आपको पता है। मेरे क्लास का शेड्यूल ये है कि इलेवंथ क्लास को मैं थ्री डेज, ये ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे पढ़ाता हूँ, और क्लास ट्वेल्थ को हम पढ़ाते हैं मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे, और टाइमिंग है हमारा फोर टू फाइव पी एम। तो इस क्लास को आप अनअकैडमी के application डाउनलोड करके ज्वाइन कर सकते हैं। इस तरह से 2024 के ब्लूप्रिंट पर हम आपके साथ में वर्क करेंगे। और यदि आप इस क्लास को रेगुलर ज्वाइन करते हो तो बोर्ड एग्जाम के प्रिपरेशन से आप मुक्त हो जाइए। बिल्कुल हमारे साथ आप क्लास ज्वाइन करिए और आप मैक्सिमम मार्क्स स्कोर कर सकते हो। Okay, thank you, thank you so much.